कैसे हैं आप लोग? इस पर्टिकुलर वीडियो के थ्रू मैं आपको ये समझाने की कोशिश करता हूँ कि जब आप एक IAS के पद पे नियुक्त करते हो या फिर किसी भी सरकारी नौकरी के पद पे नियुक्त करते हो जो ऑफिसर लेवल पे होती है, जहाँ पे आपको एक लिमिटेड सेट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा रही है, या फिर इवन क्लरिकल पद पे भी आप नियुक्त हो रहे हो केंद्र की सरकार में, राज्य की सरकार में, तो क्या-क्या बैकग्राउंड चेक्स होते हैं। और एक बार मान लो आप IAS आईपीएस बन गए, उसके बाद आप अपना रेजिग्नेशन दे देते हो, तो कितने चांसेस हैं कि आप service में वापस आ सकते हो। और इसको हम समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पे Shah Faesal के एग्जाम्पल से। Shah Faesal एकदम से न्यूज में आए थे 2010 के लगभग पे, इन्होंने यूपीएससी का एग्जाम टॉप किया था, एकदम से हीरो बन गए थे, फिर रिकॉग्निशन इनको उस समय पे मिला था। 2019 के जनवरी में इन्होंने ये आपका IAS से रेजिग्नेशन दे दिया और उन्होंने अपनी खुद की एक पॉलिटिकल पार्टी खोली। इनकी पॉलिटिकल पार्टी का नाम था Jammu and Kashmir people's movement करके कुछ नाम था। उस पॉलिटिकल पार्टी में इन्होंने इन्वॉल्व हुआ और उस पॉलिटिकल पार्टी से भी इन्होंने 2020 में रेजिग्नेशन दे दिया। अब समझिए, जनवरी 2019 में इन्होंने रेजिग्नेशन मारा, मार्च 2019 में इनकी पॉलिटिकल पार्टी थी जिसके प्रेसिडेंट थे। मार्च 2020, 2020 के आपके लो शुरुआती फेज में इन्होंने वो पॉलिटिकल पार्टी छोड़ दी। 5 अगस्त 2019 का दिन, उस समय पे ये जो जम्मू एंड कश्मीर का स्पेशल स्टेटस था इसको रिवोक किया गया। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊं, Shah Faesal ने पता है क्या बोल के रिजाइन किया था कि देश में इंटॉलरेंस का लेवल बढ़ रहा है। बहुत हद तक जो इनके स्टेटमेंट्स थे वो कहीं ना कहीं जम्मू एंड कश्मीर के जो रीजनल पॉलिटिकल लीडर्स थे उनके पॉलिटिकल व्यूज के हिसाब से अफेक्टेड थे और मोस्ट प्रॉब्ली शायद उन्हीं से इंस्पायर होकर उन्होंने अपनी पॉलिटिकल पार्टी छोड़ी होगी और अपनी पोस्ट से रिजाइन कर दिया। अब एक बार अगर आपने IAS की पद छोड़ दिया तो वापस आने का कोई चांस है? देखिए, अगर आपका रेजिग्नेशन एक्सेप्ट हो गया है तब वापस आने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। सरकार एक स्पेशल अरेंजमेंट के थ्रू आपको वापस जरूर बुला सकती है, लेकिन Shah Faesal के केस में यह हुआ कि इनका रेजिग्नेशन नहीं एक्सेप्ट हुआ था। जब आप एक सिविल सर्वेंट होते हो, खासकर IAS जैसे पद पे होते हो, तो जो अमाउंट ऑफ एक्टिविटीज आप कर सकते हैं उसके साथ वो बहुत लिमिटेड होती है। आपको सरकार को रिपोर्टिंग करनी होती है कि क्या आप कोई दूसरा बिजनेस चला रहे हो या फिर आप किसी not for profit activity में इन्वॉल्व हो, कुछ भी आप अलग से कर रहे हो, छोटा मोटा बिजनेस चला रहे हो, ठीक है ना। तो इनफैक्ट मैं आपको बता दूं एक चीज, जब आप सिविल सर्वेंट बनोगे ना, group A officer, group B officer, पचास हजार रुपए से ज्यादा का कुछ भी खरीदोगे ना तो भी अपने डिपार्टमेंट में जाके इंटीमेशन देना पड़ेगा। तो मान लो कल की डेट में आपने वॉशिंग मशीन खरीदी, बिल्कुल ही हाईली लोडेड वोडेड टाइप की, चालीस हजार की है, सॉरी पचास हजार से ज्यादा, पचास हजार से ज्यादा कोई भी प्रोडक्ट, मान लो आईफोन खरीद लिया, पचास हजार से ज्यादा का है, तो भैया आपको डिपार्टमेंट में आके इन्फॉर्म करना पड़ेगा, रिटन इंटीमेशन कि हाँ भाई मैंने पचास हजार से ज्यादा चीज खरीदी। कहने का मतलब ये कि जब आप सरकारी एम्प्लॉय होते हैं, चाहे केंद्र की सरकार के हो चाहे राज्य की सरकार के हो, आपकी एक अकाउंटेबिलिटी फिक्स होती है। और इन्होंने तो रिजाइन करके पॉलिटिकल पार्टी भी बना ली, सरकार के खिलाफ धरना प्रदर्शन भी कर दिया, ये भी बोल दिया कि इंटॉलरेंस है, सरकारी पॉलिसीज को क्रिटिसाइज कर दिया, और ये सब करने के बाद ये फिर से IAS बन गए। तो ये क्या हो सकता है? देखिए, यहाँ पे तो होता नजर आ रहा है, ठीक है ना, डेफिनेटली होता नजर आ रहा है, लेकिन ये एक एक्सेप्शन है, हर केस में होगा ऐसा जरूरी नहीं है। जब आप IAS बनोगे, ठीक है ना, आईपीएस बनोगे, तो आपका एक प्रॉपर थॉरो बैकग्राउंड चेक होगा, आपका पुलिस वेरिफिकेशन कराया जाएगा, मेडिकल टेस्ट वगैरह तो फॉर्मेलिटीज होती हैं, ओके। और Shah Faesal साहब तो वैसे ही कश्मीर के थे, तो कश्मीर के थे तो इनका तो प्रॉपर थॉरो बैकग्राउंड चेक हुआ होगा। जो पुलिस होती है वो आपके ओवरऑल जो रिलेटिव्स हैं उनके ऊपर एक बैकग्राउंड चेक कराती है, मतलब पूरी हिस्ट्री आपकी खंगाल लेंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। IAS और आईपीएस जैसी सर्विसेज में ऐसे नहीं रिक्रूट करते। एक बार आपने IAS छोड़ दिया, आईपीएस छोड़ दिया, उसके बाद वापस आ सको, ये डिपेंड करता है सरकार के ऊपर। अब ये यहाँ पे वापस आ गए और मैं आपको बता दूं, इनका वापस आना बड़ी बात इसलिए हो गई, इनको पब्लिक सेफ्टी एक्ट के अंदर बुक किया गया था और आप कह लो डेढ़ साल इन्होंने डिटेंशन में काटे हैं। जम्मू एंड कश्मीर में जब स्पेशल स्टेटस हटा तो जो भी पॉलिटिकली एक्टिव था और ओवरऑल 370 के फेवर में बात कर रहा था, केंद्र की सरकार के अगेंस्ट बोल रहा था, उसको डिटेंशन में रखा गया था। जेल नहीं, डिटेंशन। डिटेंशन मतलब उसको घर में एक प्रकार से हाउस अरेस्ट करके रखा गया था, क्योंकि केंद्र की सरकार को डर था। वैसे ही जम्मू एंड कश्मीर वैली में इतने टेररिस्ट एलिमेंट्स हैं, पाकिस्तानी स्पॉन्सर्ड, उसमें भी अगर पॉलिटिकल लीडर्स आवाम को भड़काएंगे तो इंस्टेबिलिटी आ सकती है। तो डेढ़ साल डिटेंशन में रहे। अब जब ओवरऑल इन्होंने होश संभाला है तो सरकार से माफी मांग रहे हैं, ओवरऑल यहाँ पे बोल रहे हैं कि मेरे आइडियलिज्म ने मुझे नीचे गिरा दिया। फिर ये बोल रहे हैं कि जनवरी 2019 से लेके अगस्त 2019 में मैंने जो किया उससे मुझे बहुत इरिवर्सिबल नुकसान हुआ। तो ये सॉरी वगैरह बोल रहे हैं, वो खैर एक इनकी अलग चीज है, ये पर्सनल बेसिस पे क्या सोचते हैं क्या नहीं सोचते हैं वो उनका प्रेरोगेटिव है। सवाल उठता है यहाँ पे गवर्नमेंट service में वापस आने का। देखिए, ऐसी कंडीशन में जिस कंडीशन में यहाँ पे Shah Faesal पहुंच गए थे, गवर्नमेंट service में रीस्टेट करना बहुत मुश्किल होता, ठीक है ना। आपने सेंट्रल सिविल सर्विसेज के Code of Conduct को वायलेट किया, मतलब आपने जरूर ये रेजिग्नेशन दे के किया है, रेजिग्नेशन आपका सर एक्सेप्ट नहीं हुआ वो सरकार की गलती है, लेकिन भले ही रेजिग्नेशन एक्सेप्ट नहीं हुआ है, बहुत कुछ करने के बाद पब्लिक सेफ्टी एक्ट के अंदर बुक होने के बाद आपको वापस service मिलना, हालांकि उनके ऊपर से अब चार्जेस हटा दिए गए हैं, बट उसके बाद वापस आना ये अपने आप में बड़ी बात है। आपके खिलाफ एक नॉर्मल एफआईआर फाइल हुई हो और यूपीएससी में आप सेलेक्ट हो गए हो, IAS में आपका पुलिस वेरिफिकेशन हो जाए, पुलिस ने अगर कुछ भी बोल दी ना कि इस इस चीज के लिए एफआईआर फाइल हुई, उस समय पे आपकी ज्वाइनिंग रोक दी जाएगी, प्रॉपर थॉरो बैकअप होगा, उसके बाद ही आपको ज्वाइनिंग दी जाएगी। तो ऐसे केसेस में एक इंडिविजुअल इसके ऊपर पब्लिक सेफ्टी एक्ट लग गया, वो वापस आ गया, इसकी बहुत सी वजह हो सकती है। देखिए भाई, कहीं ना कहीं जम्मू एंड कश्मीर का जो यूथ है वो बहुत हद तक डिसओरिएंटेड है। जम्मू एंड कश्मीर में इंडिया के प्रति जो एक्सेप्टेबिलिटी है वो थोड़ी कम है। तो ऐसे केस में अगर Shah Faesal जैसे ऑफिसर को अगर सरकार साइड हटा देती है, इनको रीइंस्टेट नहीं करती है, इनके रेजिग्नेशन को एक्सेप्ट करके इनको परमानेंट IAS से बाहर कर देती है, तो हो सकता है कि कश्मीर वैली में गलत सिग्नल जाएगा। Shah Faesal को वापस IAS में इंस्टीट्यूट करके भारत सरकार ने यहाँ पे एक लैंडमार्क आप कह सकते हो एग्जाम्पल पुटअप किया है।
भाई हम कश्मीर के लोगों का इंक्लूसिवनेस चाहते हैं, कश्मीर के लोगों का डेवलपमेंट चाहते हैं, हम किसी को भी यहाँ पे सेग्रीगेट नहीं कर रहे हैं, हमारे खिलाफ जो अपोजिशन करता है उसको हम जरूरी है कि सेग्रीगेट करें, ऐसा जरूरी नहीं है। ये मैसेज भेजा है यहाँ पे सरकार ने। अब मैं ये बोलूँगा कि पैरेलली इनके जैसा ऑफिसर अगर किसी दूसरे स्टेट में होना होता तो वापस आना इनका मुश्किल हो जाता। मेरा पर्सनल ऐसी राय, जरूरी नहीं कि ऐसा हो, बट ओवरऑल हो सकता है कि यहाँ पे इनके service में ना वापस आने से नुकसान ज्यादा हो, सरकार को लगा हो कि कश्मीरी यूथ को एक राइट डायरेक्शन देना, इस कंटेक्स्ट में Shah Faesal का IAS में रीइंस्टेट करना एक पॉजिटिव डिसीजन हो, और मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है सरकार ने ही लिया हो। लेकिन उससे भी बड़ी बात है, जब एज एन IAS और आईपीएस आप अपनी service कर रहे होगे ना, तो आपकी पोस्टिंग्स बहुत मायने रखेंगी। जैसे फॉर एग्जांपल आपने पिक्चरों में भी देखा होगा कि जो आईपीएस होते हैं उनके लिए अच्छी पोस्टिंग्स क्या होती है, तो किसी जिले का सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस बना दिया, ठीक है ना, रॉ में आपको डेप्यूटेशन दी, ठीक है, एनसीबी नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो में आपको डेप्यूटेशन दी, तो इस प्रकार की डेप्यूटेशन को अच्छी पोस्टिंग मानी जाती है। और वहीं पे अगर आपको किसी पुलिस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का हेड बना दिया तो उसको खराब ट्रेनिंग मानी, वो पोस्टिंग मानी जाएगी। एक पर्टिकुलर IAS आईपीएस या किसी दूसरे कैडर में अधिकारी की कहां पे पोस्टिंग होगी, ये इस बात पे डिपेंड करता है कि over the course of a service period उसने परफॉर्मेंस कैसी दी है। और अगर आपके service के ऊपर किसी भी प्रकार का ब्लॉट लगा हुआ है, कुछ गलत चीज रजिस्टर्ड है, तो आपकी पोस्टिंग्स खराब हो जाएंगी। अब Shah Faesal को यहाँ पे कौन सी पोस्टिंग मिली है, कौन सा डिपार्टमेंट अलॉट होगा, ये अभी के लिए नहीं बोला गया। किस हद तक इनको सेंसिटिव पोस्टिंग्स दी जाएंगी, कौन से कैपेसिटी में इनको यहाँ पे you know absorb किया जाएगा, कौन से बैच से इनको सीनियरिटी मिलेगी, ये बहुत चीज। देखिए इस पर्टिकुलर केस में चीजें आपको बहुत ज्यादा रेलेवेंट ना होगी, लेकिन कल की डेट में जब आप service ज्वाइन करोगे ना, तो आपके लिए आपकी पोस्टिंग्स, आपके लिए आपका प्रमोशन, आपके लिए आपकी कह लो ना कैरियर प्रोग्रेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंस रखेगा। इसलिए भाई भारत के एक लॉ अबाइडिंग नागरिक बनिए, क्योंकि भाई अगर आपके you know career के ऊपर, कैरियर क्या मतलब कोई भी छोटी सी भी एफआईआर आपके अगेंस्ट फाइल हो जाती है, मैं गारंटी लेके कह रहा हूं कल की डेट में IAS आईपीएस कोई भी एग्जाम क्वालिफाई कर लोगे ना, पुलिस वेरिफिकेशन के समय पे आपके you know appointment में प्रॉब्लम आ जाएगी, पूरा बैच अपॉइंट कर दिया जाएगा, आप साइड कर दिए जाओगे यहाँ पे। और हर किसी को Shah Faesal जैसा दूसरा मौका नहीं मिलता है। ये तो इनकी किस्मत थी, मोस्ट प्रॉब्ली इनको इंस्टेंट करने की बहुत सी अलग अलग वजह हो सकती है जिनके बारे में मैंने यहाँ पे डिस्कस किया। देखिए पॉलिटिकली एक चीज बिल्कुल प्रॉपर तरीके से समझ लीजिए, अगर आप ब्यूरोक्रेट होने की तैयारी कर रहे हैं, पॉलिटिकली मोटिवेटेड स्टेटमेंट्स कौन दे सकता है? नेता दे सकते हैं, ठीक है ना। पॉलिटिकली भड़काऊ भाषण नेता दे सकते हैं। अरेस्ट होना कौन अफोर्ड कर सकता है? नेता अफोर्ड कर सकते हैं, क्योंकि अगले दिन छूट जाएंगे। लेकिन अगर एक आम इंडिविजुअल जो ब्यूरोक्रेट बनने का सपना रखता है, अगर वो यहां पे अरेस्ट हो जाता है या फिर अगर आप ब्यूरोक्रेट हो और अगर आपने छोटी सी चीज कर दी, मान लो आप किसी हॉल में गए और ठीक है वहाँ पे जाके लड़ाई कर ली, न्यूज आती रहती है ना कि सरकारी अधिकारी मॉल में गया और वहाँ पे अपनी गर्लफ्रेंड के साथ था और वहाँ पे लड़ाई करने लगा, अपनी you know post की अकड़ दिखाने लगा, बाद में उसी के डिपार्टमेंट में उसके अगेंस्ट डिसिप्लिनरी इंक्वायरी खुल गई। तो एज अ ब्यूरोक्रेट भैया आपको नियम कायदे कानून के अंदर चलना है। पॉलिटिशियंस फिर भी नियम कायदे कानून से बाहर निकल जाते हैं। एज अ ब्यूरोक्रेट आपको बहुत डिसिप्लिन रहना है, आप हीरो नहीं बन सकते, पॉलिटिशियन वाला एटीट्यूड नहीं रख सकते, पॉलिटिकली मोटिवेटेड स्टेटमेंट्स नहीं रख सकते, न्यूट्रल रखनी है आपको अपनी अप्रोच, और तब जाके आप एक सक्सेसफुल ब्यूरोक्रेट के रास्ते पे आगे चल पाओगे। और सेकेंड चांसेस ग्राउंड लेवल पे रियलिटी में बहुत कम मिलते हैं। यहाँ Shah Faesal को मिल गए, जरूरी नहीं सबको मिले। तो छोटा सा एनालिसिस था जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया। I hope video पसंद आई हो। वीडियो को लाइक और शेयर करके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। सुपर thanks का फीचर एक्टिव हो गया दोस्तों, तो if you can you know if you want you can click on that. Thank you for watching, have a great day friends. Video को लाइक और शेयर करके जाइएगा अगर अच्छी लगी हो तो।